जय माता दी भाइयों और बहनों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं अपने चैनल gaon ki Mansi में आप सभी का बहुत बहुत ज़्यादा स्वागत करती हूँ। और यहाँ पे देखिए मैं लगा रही हूँ पोछा और अभी घर में कोई भी मतलब एक भी बंदा नहीं उठा है, मैं अकेली उठी हूँ। और अभी बजे हुए हैं शाम के <laughs> माफ़ कीजिएगा, सुबह के पाँच बजे हैं और आज मैं साढ़े चार बजे ही उठ गई हूँ, मेरी नींद खुल गई थी। अभी नी, नीचे कोई नहीं सो रहा है, आप सभी को दिख रहा होगा कि घर में कोई नहीं है तो कोई दिख नहीं रहा है। मैं बोल रही हूँ कि सब सो रहे हैं तो सब लोग छत पे सोते हैं, हम लोग सब छत पे सोते हैं, कोई भी नीचे नहीं सोता है। कूलर भी बिगड़ा हुआ था तो कूलर भी अंदर नहीं चलती है, तो बहुत ज़्यादा गर्म लगता है रूम के अंदर, तो सब लोग छत पे ही सोते हैं। पिछले एक हफ्ते से ज़्यादा हो गए हैं, सब लोग वहीं पे सोते हैं, तो कोई नहीं है घर पे। मैं सो के आई, झाड़ू लगाई, आ, क्योंकि कोई नहीं है तो फिर सारा कमरा खाली खाली है, तो अच्छे से मैं क्लीन कर पा रही हूँ। आई तो वहाँ से फिर मैंने ये बिस्तर वगैरह झाड़े, जो तखत लगी हुई है ना, इन्हें मैंने साफ़ किए, कपड़े मारे इस पर, तो ये साफ़ हो गए। और फिर मैंने सोचा लगे हाँ तब पोछा लगाती हूँ। और आज है शनिवार <clears throat> तो शनि, और सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूँ कि आज मेरा एनिवर्सरी है, मेरी wedding anniversary है, marriage anniversary, wedding anniversary, जो भी आप बोलना चाहें। तो आज मेरी शादी को दस साल हो गए हैं और पूरा मैं आप सभी को ब्लॉग दिखाऊंगी किस तरीके से मनाया हमने अपना शादी का सालगिरह, किस तरीके से हम लोगों ने सेलिब्रेट किया, बच्चों ने, हम सबने, पूरी फैमिली ने मिलकर किस तरीके से मैंने सब कुछ किया, तो ये मैं आप सभी को दिखाऊंगी। लेकिन सबसे पहले मैं लगा लेती हूँ पोछा। ब्लॉग आप सभी पूरा देखिएगा, फुल वॉच कीजिएगा। और शायद मैं आप सभी को शाम तक का पूरा ब्लॉग दिखाऊं। अभी पाँच बजे हैं तो पाँच बजे से मैंने ब्लॉग की शुरुआत कर दी है और पूरे दिन का आप सभी को दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैं लगा रही हूँ पोछा, सब लोग छत पे सो रहे हैं। एक तरफ मैंने फ़ैन ऑन कर दिया है और बहुत जल्दी आजकल सूख जाता है, तो एक तरफ मैं लगा रही हूँ, दूसरी साइड यहाँ पे सूख गया है, तो सूखने में दिक्कत नहीं होती है, बहुत जल्दी आजकल सूख जाता है। तो मैंने सोचा साफ़ कर दूँ पूरा। अब मैं झाड़ू लगाने आ गई हूँ नीचे और अभी हो चुका है बाहर उजाला, देख सकते हैं आप सभी। तो मैंने अभी किसी को नहीं उठाया है, आज है सैटरडे, तो बच्चों का भी यहाँ पे आज छुट्टी चल रही है ट्यूशन की, आज उन्हें छुट्टी दी गई है और संडे वाले दिन उन्हें बुलाया गया है। तो माही ने मुझे कल ही कहा था, मम्मी कल छुट्टी है सैटरडे, और कल मुझे अच्छे से सोने देना, उठाना नहीं, क्योंकि अभी बच्चे हैं बहुत छोटे हैं। छः बजे साढ़े पाँच बजे उनको उठाती हूँ, छः बजे जाते हैं ट्यूशन, तो उनके लिए ये बहुत जल्दी है बच्चों के लिए।
तो फिर मैंने कहा किसी को नहीं उठाऊंगी, उसके पापा बाबू सब सो रहे हैं, ऊपर ही सब सो रहे हैं आराम से। और ठंडी ठंडी सी ऊपर हवा चलती है तो अच्छा भी लगता है सोने में। शायद कल ये कूलर ले आए बनवाए तो फिर हम लोग थोड़ा सा आराम हो जाएगा। और एक हम फ़ैन भी मंगवाना है ऊपर के लिए। तो <clears throat> मैं यहाँ पे झाड़ू लगा रही हूँ और सुबह का ही अभी समय है तो सुबह का सुबह का जो समय होता है ना वो बहुत अच्छा लगता है ना, सुबह की नई शुरुआत और शांति, चिड़ियों की चहचहाट और मतलब अच्छा अच्छा सा फील होता है जब हम सुबह से कोई चीज़ शुरुआत करते हैं तो अच्छा लगता है। इसलिए मैंने ब्लॉग की शुरुआत जब से मैं उठी हूँ तभी से मैंने शुरू कर दिया है। तो फिर सारा दिन जो है वो हमारा अच्छा जाता है, मेरा मुझे अच्छा लगता है, मेरा ब्लॉग बन के रेडी हो जाता है। जब मैं मॉर्निंग में नहीं शुरू करती हूँ ब्लॉग तो फिर अटका पड़ा रह जाता है मेरा ब्लॉग ही, ऐसा होता है मेरे साथ। और आप सभी मुझे अपना ढेर सारा आशीर्वाद दीजिए। मेरी माएँ मेरे इस चैनल से जुड़ी हैं, मेरी बड़ी बहनें मेरे चैनल से जुड़ी हैं, मेरे बड़े भाई लोग मेरे इस चैनल से जुड़ी हैं, छोटे बहन, छोटी बहन, छोटे भैया जो भी मेरे इस चैनल से जुड़े हैं उन सभी को तहे दिल से शुक्रिया और आप सभी का बहुत बहुत ज़्यादा थैंक यू. और माँ आप सभी के मैं चरण छूकर आप सभी का आशीर्वाद चाहती हूँ। आप लोग मुझे अपना आशीर्वाद दीजिए, अपना प्यार दीजिए, ऐसे ही हमारी जोड़ी बनी रहे, हम हमेशा खुश रहें। तो <clears throat> अब मैं झाड़ू लगा ली हूँ, चल रही हूँ सीधा मैं नहाने के लिए। तो अभी मैं बच्चों को नहीं उठाऊंगी, देखती हूँ। तो देखिए अभी सुबह के बज गए हैं सात और आप लोग बोल रहे थे ना पिछले ब्लॉग में कि आप एक छोटा सा बर्तन निकाल लीजिए बच्चों को ऑयल लगाने के लिए। तो इस तरीके के बॉटल में मैं डाल के रखती हूँ, लेकिन आप सभी को पता है कि मेरे पास छोटे-छोटे चार बच्चे हैं, तो जो चीज़ें मैं जहाँ पे रखती हूँ वहाँ पे नहीं होती है। अक्सर मेरे घर की चीज़ें खोती रहती है, मैं परेशान होती रहती हूँ ऐसे ही चीज़ें ढूंढ ढूंढ के, तो नहीं मिल पाता है। कभी-कभी ये लोग पता नहीं कहाँ फेंक देती हैं, जैसे खेलती है वैसे कहीं भी फेंक देती हैं। तो जब मैं ढूंढती हूँ मुझे मिलता है तब मैं फिर रखती हूँ, नहीं तो मैं बना के रखी हूँ एक छोटा सा बर्तन। इससे मेरी मुझे भी ठीक रहता है, क्योंकि जो बड़ा बर्तन रहता है जो ऑयल का, तो बच्चे हैं छोटे-छोटे हैं तो उन्हें जब लगाते हैं खोलते हैं तो गिरा भी देते हैं। जो छोटे से बर्तन में रखती हूँ तो मेरे लिए भी ठीक रहता है, अगर गिर गया तो थोड़ा सा ही गिरेगा, वैसे मैं अगर बड़ी बोतल रहेगी तो गिरेगा तो पूरा गिर जाएगा। तो मैं बना के रखी हूँ। और अभी देखिए हम सब लोग तैयार हो रहे हैं कहीं जाने के लिए, आ, पूरी फैमिली तैयार हो रही है, मतलब सबने नहा लिया है और अभी साढ़े सात बजे हैं, तो हम सब लोग नहा चुके हैं आज सुबह सुबह ही। और छः बजे के बाद मैं इन सबको उठाई हूँ, साढ़े छः बजे के करीब करीब सबको उठाई हूँ। तो सब लोग यहाँ पे रेडी हो रही है, नहा रही है। मैंने तो नहा लिया है और मैंने हेयर वाश भी किए हैं, बच्चों ने भी नहा लिए, तो सब लोग हम लोग रेडी हो रहे हैं। मैंने सबके कपड़े निकाल दिए हैं और मैंने भी ये वाली साड़ी निकाल के पहन ली है। तो इन लोगों को भी मैंने कहा कि तुम लोग भी तैयार हो जाओ, कपड़े पहन लो। तो ये सब तैयार हो रही हैं, माही, मानसी, नैन्सी, बाबू वो भी नहाया है, लेकिन वो उसे मैं बोल रही हूँ कि बेटा चलो तुम्हारा कपड़ा चेंज करवा दे, तो उसे पता नहीं आज क्या हुआ है, बस चिल्लाए जा रहा है, आ आ आ आ, जोर जोर से चिल्लाए जा रहा है। शायद उसे लग रहा है कि हम सब कहीं जाने वाले हैं उसे छोड़ के, तो बस ऐसे ही चिल्लाए जा रहे हैं। उसे लग रहा है कोई उसे ले जाने वाला है नहीं, सब लोग अकेले जाने वाली हैं। तो देखिए यहाँ पे नैन्सी भी रेडी हो चुकी है, मेरे भी बाल सूख चुके हैं, तो मैं जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं नहा चुकी हूँ और सब लोग रेडी हो चुके हैं। माही को, माही का मैं वेट कर रही हूँ, वो आ जाए, बस हम लोग चलने वाले हैं। ये अभी मैं हो चुकी हूँ रेडी और जा रही हूँ मंदिर में। तो मैंने मंगवाए हैं माही से फूल, गई है वो फूल लाने के लिए, तो फूल लेके आ जाए माही, बस हम निकलने वाले हैं मंदिर के लिए। और ब्लॉग को फुल वॉच कीजिएगा, आप सभी को ज़रूर अच्छा लगेगा। अपना ढेर सारा आशीर्वाद दीजिएगा मुझे।
एक महीना पहले से है मान्यता। हमार में देख मत मंगरा में अपन से आई सब चीज में से जाए। और मम्मी कह रहे मार में नहीं कही हमरे सब में से ये से रहे हम लोग नहीं तो अब आ रहा पीटे देख मत मंगरा में से रहे तो भूसा भरे के रहे हैं और वो दर्जन में खाना नहीं बनता है वो सब
तो देखिए दोस्तों, अभी मैं आ चुकी हूँ मंदिर के पास और घर से बस पास में ही मंदिर है, थोड़ी सी दूरी पे मंदिर है, तो ज़्यादा दूरी पे नहीं है। ये देखिए ये मंदिर है, यहाँ पे मैं खड़ी हूँ क्योंकि पूजा कर रहे हैं यहाँ पे कोई, तो मैं खड़ी हो गई थी। मैंने कहा जब ये पूजा करके निकल जाएंगे तब मैं जाऊंगी, लेडीज़ नहीं थी, नहीं तो मैं जाती अंदर, तो इसलिए बाहर खड़ी हुई थी। और आ गए हैं हम मंदिर में, यहाँ पे कर लेती हूँ पूजा और ये पूजा करके माता रानी का आशीर्वाद ले लेते हैं। सब लोग यहाँ पे हैं, बच्चे भी मेरे साथ ही आए हैं, आए हैं। बाबू नहीं आया है, उसे मैंने छोड़ दिया है घर पे ही उसके पापा के साथ। तो माही, मानसी, नैन्सी हम तीनों आए हैं यहाँ पे। तो ये लोग भी सब नहाई धोई हैं, तो ये सब भी अपना <laughs> पूजा पाठ कर रही हैं जब भी मैं कहीं जाती हूँ। और आज था शनिवार, तो घर के बाहर जो बरम बाबा है ना, शनि देवता, तो उनकी भी पूजा करके मैं आई हूँ। तो अब हम लोग चल रहे हैं घर।
और देखिए मैं मंदिर से आ चुकी हूँ और अभी आ रही हूँ दादी के पास। मंदिर से घर आई और घर में पूजा नहीं की थी, मैंने सोचा पहले मंदिर से करके आ जाती हूँ, फिर घर में करूँगी। तो फिर यहाँ पे दादी के पास मैं आ गई हूँ दादी से आशीर्वाद लेने की। तो अब मैं आ गई हूँ मेरे चूल्हे पे और अब बनाने की तैयारियाँ होने लगी हैं खाना। तो यहाँ पे ये लेके आए हैं मटर पनीर, तो वही बनाने की मैं तैयारियाँ कर रही हूँ। तो अभी खाना बनाते समय लेट हो गया है, तो दोपहर के अभी बारह बज गए हैं। सबने चाय पराठा और बिस्किट यही खाए हुए थे, मैंने तो कुछ नहीं खाया था। अभी बारह बज गए हैं, तो अभी मैं मंदिर से आई हूँ। फिर वहाँ से मंदिर से तो मैं आ गई थी नौ बजे ही, मेरा पूजा पाठ हो गया था। फिर वहाँ से आई, थोड़े बहुत इधर उधर घर का मतलब घर में पूजा पाठ की। फिर बच्चे हैं, छोटा सा बाबू तंग करने लगा, तो इस चक्कर में मैं चाय भी नहीं पी पाई। फिर मुझे लगा लाइट है अभी, तो पहले टमाटर और लहसुन अदरक का पेस्ट बना लेती हूँ। इसी चक्कर में मुझे ग्यारह साढ़े ग्यारह बज गए थे, तो फिर मैंने चाय पी लिया था। सबने पिया खाया था, लेकिन बस मैं ही, क्योंकि मुझे मंदिर जाना था और ये भी कहीं गए हुए थे सामान लेने के लिए, तो ये भी आ गए थे। तो खाना बनाते बनाते बारह बज गए थे, पूरा बारह बजे मेरा जो है पूरा खाना बन के कंप्लीट हुआ है। तो मैंने सोचा शाम के लिए भी मैं सब्जियाँ बढ़ा के बनाऊँगी, जिससे कि शाम में मुझे सिर्फ रोटियाँ सेकनी रह जाएगी। तो इसीलिए दोनों टाइम का खाना मैं बनाने लग गई हूँ यहाँ पे। इतने में हमारा हो जाएगा। बच्चे जो है ना, मेरे बच्चे, ये माही तो खा लेती है, लेकिन नैन्सी और मानसी ये लोग पनीर का जो टुकड़ा होता है ना, उन्हें नहीं खाती हैं। मटर और ये सब खा लेंगी उसकी ग्रेवी, लेकिन पनीर ये लोग निकाल देती हैं। तो इसलिए मैंने काफ़ी थिक बनाया है, क्योंकि मुझे थिक अच्छा लगता है, ज़्यादा ग्रेवी अच्छा मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और इधर मैं बना रही हूँ जीरा चावल, तो जीरे में मैंने थोड़ा सा चावल में तड़का लगा के डाल दिया है। और मैं इसका पुलाव बनाने वाली हूँ नहीं, जीरा चावल बनाऊँगी, ऐसे ही मैंने डाल दिया है। पहले मैंने सोचा कुकर में बना लेती हूँ, फिर मैंने सोचा चलो भगोने में ही डाल देती हूँ। और इधर मैं डाल रही हूँ पनीर मसाला, एक बार उबल गया है, कुछ टाइम के बाद इसे मैं निकाल के रख दूँगी, उतार करके रख दूँगी। और यहाँ पे मैं भुनने लगी हूँ सूत फेनी। और इसी तरीके से मैंने पहली बार आप सभी के साथ मेरी एनिवर्सरी का ब्लॉग शेयर किया है। वैसे पिछले साल भी मैं ब्लॉग बना रही थी, जब जिस टाइम पे मेरा एनिवर्सरी आया था तो ब्लॉग बना रही थी, लेकिन मैंने ब्लॉग आप सभी के साथ शेयर ही नहीं किया था। थोड़े बहुत हम लोगों ने ऐसे ही सब लोगों ने मिलकर किया था। तो इस बार भी हमने हमारा छोटा सा जो परिवार है सबने मिल करके, मेरे हस्बैंड, मेरे बच्चे, सबने मिलकर इस तरीके से हम मैंने अपनी एनिवर्सरी सेलिब्रेट किया। और शादी को दस साल हो गए हैं मेरी शादी को। दस साल में, दस सालों में मतलब मुझे नहीं पता चला कि हम दोनों एक दूसरे के साथ दस साल रह रहे हैं। और अभी भी मतलब दस साल हो गए हैं। जैसे कि जब हम दोनों में <laughs> हर एक कपल में थोड़े बहुत झगड़े होते रहते तो ये ज़िंदगी है, खट्टे मीठे स्वाद लेने चाहिए। ऐसा हम दोनों के साथ भी हुआ है, लेकिन जैसे जैसे हमारी शादी को लंबे समय हो रहे हैं हमारी शादी के, वैसे वैसे हम दोनों ने एक दूसरे को समझा है। जब हमारी नई नई शादी हुई थी, उस समय पे ना ही इन्हें मतलब दोनों को दोनों साइड से समझने की ज़रूरत होती है, ना उतना ये सम, समझ इनमें थी और ना ही मुझमें समझ थी। तो हमने बहुत सी गलतियाँ छोटी मोटी की हैं और मेरे हस्बैंड ने और भी मतलब इन्होंने बड़ी गलतियाँ की हैं। खैर कोई बात नहीं है, जो भी है, लेकिन अभी हम हमारी लाइफ में बहुत पहले से ही खुश थे, थोड़े बहुत तो काम ही है, होता रहता है। तो ये ज़िंदगी है, खट्टे मीठे स्वाद लेने चाहिए। लेकिन अभी क्या है कि जैसे हमारा दस साल बीत गए और हमें पता नहीं चला है कि दस साल बीत गए हैं। थोड़े मोड़े हम लोग झगड़े भी कर लेते हैं ना तो फिर ना ही हमें मतलब खाना हमें खाते हैं, खाना तो खाते हैं, पर खाना ऐसा लगता है पेट में नहीं जाता है, <laughs> कहीं और चला जाता है। मन मतलब पे खाना खाने को तो खाते हैं, पर मन से नहीं लगता ही नहीं कि हमने खाना खाया। इस तरीके से अगर थोड़े मोड़े हम लोगों के झगड़े हो भी जाते हैं तो कभी कभार। तो ये देखिए आइसक्रीम वाले आए थे तो सब लोग आज खा रहे हैं आइसक्रीम।
तो अभी देखिए शाम के बज गए हैं साढ़े पाँच और मैं हूँ छत पे, मेरे सामने बैठा है बाबू। बाबू को मैं खिला रही सेवैया। और पीना है पानी, पी लो। पानी अब अपने से पी लेता है है ना? बस करो बेटा, अब खा लो, फिर पानी बाद में पीना ना। लो। हम्म।
और आज के ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ आप सभी को अपने कल के नए ब्लॉग। आज के लिए बस इतना ही। हाँ, जो भाई बहन हमारे चैनल पे नए हैं वो सभी प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाय बाय, हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए। बाबू बाय करो, बाय बाय करो, बाय। नहीं करना इन्हें।